उन्होंने कहा कि प्रज्ञा ठाकुर ने हम लोगों के लिए बहुत सारे दुख सहे, हम जैसे लोग जेल जाने से बचे तो इसका जो श्रेय है वो प्रज्ञा को है। प्रज्ञा जी इतना कहूंगी हम सबको क्षमा करें। वो ये कह रही हैं प्रज्ञा जी इतना कहूंगी कि हम सबको क्षमा करें, और वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर हम लोग, हम जैसे लोग जेल जाने से बचे तो इसका श्रेय प्रज्ञा सिंह ठाकुर को है। उन्होंने नाम नहीं लिया। तो देखिए तमाम चीजें ऐसी हैं कि अब वो प्रज्ञा सिंह ठाकुर का भी जो है उनकी साइड लेती हुई दिखाई दे रही है, उनको सपोर्ट करती हुई दिखाई दे रही हैं। तो एक और बयान कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर का चूंकि उनका टिकट कटा है तो वो कह रहे हैं कि हमें भी दुख है, बहुत दुख है।
प्रज्ञा दीदी ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है हम लोगों के लिए, जेल में बहुत यातनाएं झेली हैं। आज अगर हम में से बहुत सारे लोग जेल में नहीं हैं तो उसका कारण प्रज्ञा दीदी ही। दीदी माँ का टिकट कटा है, दीदी माँ बोल रही थी तो वो सुन भी रही थी, मैं उनको दीदी माँ कहती हूँ, वो आई मुझसे छोटी लेकिन उनके चरण छूती हूँ क्योंकि उनने बहुत, आप समझ नहीं सकते साहब, उस महिला ने बहुत कष्ट उठाए हैं। तो मैं तो, मैं तो उनको ये कहूँगी कि वो हम सबको क्षमा करें।
तो वहीं टिकट कटने पर प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने क्या कुछ कहा था, चलिए वो भी आपको सुनाते हैं।
आप लोग हमारे प्रपंच से हमें बदनाम करके, नहीं, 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 हमें बदनाम करके आप लोग कुछ नहीं कमा पाओगे। जितनी टीआरपी आपको बटोरनी थी राजनीतिक, हमारे पांच वर्षों में आपने कमा लिया। आज के बाद मैं बिल्कुल नहीं दूंगी मीडिया में, हमारा मीडिया खुद का रहेगा, हम उस पर करेंगे। फिर जिसको जो लेना है लो, नहीं लेना बिल्कुल हम प्रचारित होने का शौक रखते ही नहीं है। और आप लोगों ने भरपूर किया अपना विवादित बयान, विवादित बयान, कुछ नहीं है विवाद। कल भी मैंने दिया, कोई मैटर नहीं था, उसके बावजूद भी कह दिया भड़की प्रज्ञा।
और हमारे साथ हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी जुड़े हुए हैं, सीधे हम उनका रुख करेंगे। मनोज जी देखिए, एक और बयान जिसकी हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, उमा भारती फिर इस चर्चा में आ गई है और उन्होंने कह दिया है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर अगर उनका टिकट कटा है तो उसके लिए वो दुख व्यक्त कर रही हैं। उनका यह कहना है कि हमें दुख है, अगर आप नाम ले लेती तो बहुत सारे लोग फंस जाते हैं। किस तरह के मायने निकाले जाएंगे? देखिए अब वो अपनी पार्टी को कटघरे में खड़ा कर रही हैं।
देखिए, एक तो पहली बात यह है कि साध्वी के साथ साध्वी खड़ी हुई दिखाई दे रही, दोनों के टिकट कट गए, एक को मिला नहीं और दूसरे को पहले ही नहीं मिला था प्रज्ञा सिंह ठाकुर को, उनकी जगह आलोक शर्मा को यहां से प्रत्याशी बना दिया गया।
हम्म।
लगातार वो अपने अलग-अलग बयानों को लेकर चर्चा में रही, विवादों में रही, बल्कि एक बयान तो ऐसा आया जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी ये कहना पड़ा था उनके लिए कि ये उचित नहीं है, तो उसके बाद फिर उनके भाव बदले। अभी तत्काल में हमने देखा कि वो सीहोर पहुंच जाती है, एक शराब की दुकान का ताला तोड़ देती। आज उनका बयान जैसा, अ, कहा जा रहा है, आज उन्होंने कहा कि मेरा विधायक से कोई बात नहीं थी, तो वो भी अपने बयान से बदलती रही है। उनको टिकट नहीं मिला है, जाहिर है कि कहीं ना कहीं नाराजगी उनके भीतर भी होगी, लेकिन जो घटनाक्रम हुआ जिसमें उनको जेल जाना पड़ा और तमाम तरह की चीजें हैं, तो उसको लेकर आज उमा भारती ने याद दिला दिया। अब ये भी इत्तेफाक समझिए कि उमा भारती का नाम भी सूची में नहीं आया और वो उनके साथ खड़ी दे रही, तो क्या साध्वी वर्सेस साध्वी, दोनों साध्वी मिलकर आगे चलकर कुछ नया करने की तैयारी में है? जिस तरह से उन्होंने कहा कि उन्होंने काफी कष्ट सहे हैं और यदि वो नहीं होती तो हम सब जेल में होते, तो इसका कहने का मतलब क्या, पार्टी ने क्या उनके जेल जाने की बात को समझा नहीं, तरजीह नहीं दी, सम्मान नहीं दिया? तो हमें लगता है ये बहुत बड़ा मुद्दा है और आने वाले दिनों में क्या दोनों साथ भी साथ खड़ी देगी, साथ खड़ी दिखाई देंगी, तो ये बड़ी बात हो सकती है। लेकिन मानकर चलिएगा कि कुछ तो है इसमें और कुछ नया दिखाई भी देता, क्योंकि उमा भारती साध्वी प्रज्ञा सिंह के साथ खड़ी हो गई।
बिल्कुल निश्चित ही मनोज जी, उमा भारती अपनी पार्टी को ही इशारा कर रही है, लेकिन बड़ी बात यह है कि क्या पार्टी उस इशारे को समझ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए।